इसके इस नए पिसोड में आप सबका स्वागत है आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है इस्पेशली उन लोगों के लिए जो डॉक्टर बिस्वरूप की डी आईपी डाइट फॉलो कर रहे हैं और वो लोग जिन्हें बाइचांस डी आईपी डाइट के बारे में नहीं पता तो ये वीडियो तो आप लोगों के लिए लाइफ चींजिंग साबत हो सकती है ये वीडियो बहुत बहुत सारे लोगों के एक्सपीरेंसेज और कमेंस को सुनने के बाद समझने के बाद तब बनाई गई है पूरी वीडियो बहुती ध्यान से सुनना और हर इक पॉइंट को अपनी नोटबुक में भी नोटड़ डाउन कर लेना ताकि आप अपनी डाइट में वो गलतिया बिल्कुल भी न करे जिनसे अकसर लोगों को सही रिजल्ट्स नहीं मिल पाते और फिर अलग-अलग तरे की डेफिचेंसी उनके शरीर में क्रियेट हो जाती है टीम लाइफस्टाइल के से उप्रेशन रियालाइज इसका मकसद ही है कि हम आपको सारी जानकारी सरल से सरल भाषा में दे सके ताकि आप लोगों से इजिली अप्लाइ कर सके और आपको कभी भी डॉक्टर्स का मूह तक न देखना पड़े तो दोस्तों सबसे पहले जो लोग हमसे नए जुड़ रहे हैं हम आपको डॉक्टर बिसुरू की इस डी आईपी डाइट के बारे में चंड शब्दों में समझा देते हैं इसमें नंबर वन है ब्रिक्पस्ट जिसमें आपको लेने होते है फ्रूट्स तीन से चार प्रकार के फ्रूट्स बारा बज़े से पहले-पहले नंबर टू है लंच जिसमें सबसे पहले आपको प्लेट वन खानी होती है जिसमें होती है चार प्रकार की कच्छी सबजिया रॉव वेजिटेबल्स और लीव्स उसके बार आपको खानी होती है प्लेट टू जिसका मतलब होता है सिंपल होम कोक्ट फूड कम तेल और कम नमक खाना हो नंबर त्री है स्नाक्स जो कि आप चार बज़े के असपास खा सकते हैं इसमें आप ले सकते हैं ड्राइफ फ्रूट्स सीड्स कोकोनट फूट्स प्राउट्स और हुन्जा टी नमबर फूर है आपका डिनर जो की आठ बज़े से पहले पहले ने पढ़ जाना चाहिए इसमें भी लंच की तरह एक्जाक्ली सेम है प्लेट वन और प्लेट टू अब दोस्तों ब्रेक्फस्ट में जो फूट्स है और प्लेट वन में जो वेजटेबल्स है वो सब कितनी क्या क्या चीज़े अवाइड करनी है आपकी मेडिकल कंडिशन के इसाब से क्या क्या चेंजिस करने है डाइट में इसका इंडेफ अनालिसिस हमने पहली किया हुआ है तो आप लोगे वीडियो देख सकते हैं इन सारी जानतारी के लिए लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में भ करते है वह पहली गलती जो नभी प्रतीशत लोग इस समय कर रहे है अपनी डाइट में और वह है आपके ब्रेट और बिस्किट हांजी डियाईपी डाइट और इन जेनरल भी पाकेज फूद आपको बिल्कुल अवाइड करना होता है पाकेज फूद में आपकी ब्रेट भी केक्स, चीज, तिंड वेजिटेबल्स, पोटाक्टो चिप्स यह सब कुछ आपको अवाइड करना होता है क्योंकि जब हम पैकेज फूद खाते हैं तो हमारी बॉडी में डायॉक्सिंस एंटर कर जाते हैं जो कि हमारे शरी के लिए बहुत ही टॉक्सिक और कैंसरोस होते है इसके अलावा तो आप लोग जानते हैं कि रिफाइन फूड कितना हानी कालग होता है हुमन बॉडी के लिए अब जानते हैं दूसरी गलती वह तो बहुत ही ज्यादा कॉमन है इन फैक्ट आप मेंसे जो लोग वह गलती नहीं कर रहे हैं तो हमें भी कमेंट करके जरूर बताए हमें बहुत ही खुशी होगी आपकी कमेंट्स पढ़कर और वह गलती है 45 मिनिट की सनलाइट का ना लेना डॉक्टर बिसुरूप ने अपनी डियाईपी डाइट में बहुत ही ज्यादा जोड दिया है इस चीज़ पर कि रोज की रोज 40 से 45 मिनिट सूरज के नीचे हमें बैठना ही है दोस्तों सूरज को प्रानाम करना और सूर नमस्कार योगा में यह तो इंडियन कल्चर का बहुत पहले से अभिनंग रहे हैं बस अब हम पैसों की इस दौर में अपने बिजी शेडियूल में इस राट रेस में इस सब भूली चुके हैं और इसका परिनाम यह हुआ है कि आ आते हैं तो वह आपको सबसे पहले विटामिन D की टैबलिक्स थमा देंगे कोई जांच परताल नहीं कोई ब्लड टेस्स नहीं वह सब बाद में लेकिन विटामिन D की गोलिया सबसे पहले पकड़ा दी जाती हैं इन सबसे बचने के लिए आप कुछ समय अपने लिए निका हो जाएंगी तो रिकेट्स और ओस्ट्यो परसिस जैसे दिक्कत तो भूली जाओ फैर इन फैक्त हाई विटामिन D लेवल से टीबी होने के चांसे बटिस परसंट तक घट जाते हैं अचा आपको क्या लगता है कि अंग्रेजों में संटान स्किन ये इतनी क्यों पसंद की तो तो अड्रिग दितनी के लिटल में व goose 10 4 s लंगों में क्यों रिक्मात निञ्व को यह सिंपल होने के चांसें बहुत घट जाए relaxa और वेल्दी इसलिए क्योंकि पहले यूरोप की देशों में बस अभी मिलोग वोगेशन ने कर लोटते थे तो धिरी धिरी यही चीज जो है वो लफ वो संटान में डेवलाप हो गई फाइदे तो बहुत सारे हैं लेकिन वो कभी और डिसकस करेंगे अब चलते हैं तीसरी मिस्चेक पर तीसरा है लीव्स पत्ते वाली सब्जियां जो हम लोग अकसर मिस्कर देते हैं दो जरूर खानी है इसके कितने क्विक और जबदस फायदा हो सकते हैं आपको वह समझने के लिए आप दचाइना स्टेडी एक रेवल्यूशनरी स्टेडी है इस डाइट की फील्ड में जिसमें 20,000 अलग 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 एथनिसिटी वाले लोगों पर 20 साल तक स्टेडी की गई और तब जाके यह रिजल्ट सामने आए आप उसका यह बहुत ही इंपोर्टन सार देखिए कि प्लांट बेस जाइट खाने से लीव्स खाने से हार्ट ब्लॉकेज और हार्ट से जोड़ी दिक्कतों को 100% तक रिवर्स किया जा सकता है और कैंसर तक को ठीक किया सकता है क्यों चौती बहुत बड़ी गलती जो लोग किये जा रहे हैं वो है आपकी डाइट में डेरी और डेरी बेस्ट प्रॉडक्ट्स दूद मार्केट में इस समय कितना ज्यादा एडल्टरेटेड है और मिल्क के उपर हम एक पूरी वीडियो पहले ही बना चुके है उसका लिंक भी में दिया हुआ है दूद ही नहीं दूद से बने प्रॉडक्ट्स मिठाईयां पनी चीज घी इस सब चीजें आपको अपनी डाइट से बिलकुल अवाइड करनी है दोस्तों आप लोकों को अपनी डाइट में ऐसा नहीं सोचना है कि दूद हट गया अब क्या खाएं एक ची अब आगया कि शरीर को कितना हेल्दी फील होता है तो बस फिर कोई चांस नहीं है कि आप दुबा रहे मिस्टेक कभी भी करेंगे फिफ्ट पॉइंट अब इसे गलती कहीं या फिर मिस्मानेजमेंट कि डिनर आठ वजे से पहले पहले निपट जाना चाहिए और आठ बजन कि अब इसके में मकसद ही है कि आपको सोने से पहले पहले ही खाना डाइजेस्ट हो जाए क्यूंकि अगर आप सीधर खाना खाकर बिस्तर बर लेट जाते हैं तो खाना से इसे डाइजस्ट नहीं हो पाता जिससे इन-डाइजेश्टन, ब्लोटिंग और ऐसी दिक्ते पैदा इसके लावा बहुत सारे लोगों को डाउट होता है कि प्लेट वन खानी है या दोनों प्लेट साथ सब्सक्राइब तो इसका सिंपल से कॉंसेप्ट आप खुद समझें कि पहले प्लेट वन फिनिश करने हैं ताकि धेर सारा फाइबर आपके शरीर में चला जाए जिसे बाद अब यह जानकारी आपको तो पता चल गई अब नेक्स आपको क्या फर्ज बनता है आपको अपने दोस्तों को भी समझानी है यह बाते ताकि आप तो बिमार पड़े ही ना और आपके आसपास कोई भी बिमार ना पड़े कि आज की तारीक में बहुत बड़ी संख्या में ल अंग्रेजी दवाईयां जड़ से खतम हो जाएगी और यह जो मुहीम डॉक्टर बिसुरूप ने शुड़ू करिए नाच्रुपिती की और राजीव दिख्षी जी ने शुड़ू करिए स्वदीशी की और प्राकृतिक चिकित्सा की यह अगर हम अपने जीवन में अपना ल और यह अंग्रेजी दवाईयों की जड़ ही कट जाएगी और यही तो अपरेशन रेलाइस का मकसद है